Mom and kids channel पर आप सभी का स्वागत है, जहां पर हम बात करते हैं parentingtips for mother, activity and grammar portion for you all. तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो भी ग्रामर पोर्शन से है। आज के वीडियो में हम आर्टिकल्स पर बात करेंगे। आर्टिकल क्या होते हैं, इनका यूज़ कब होता है और टाइप्स, टाइप्स ऑफ आर्टिकल्स पर भी चर्चा करेंगे। तो no wasting more time, let get start video. तो गाइस, फर्स्ट ऑफ ऑल हम आपको ये बता दें कि हम इस वीडियो में के ज़रिए क्या सीखेंगे। तो हम सीखेंगे कि ए का यूज़ कहाँ होता है, एन का यूज़ कहाँ होता है, दा का यूज़ कहाँ होता है और दा को दी की तरह कब यूज़ करते हैं और दा का यूज़ कहाँ पर कंपलसरी है और कहाँ पर कंपलसरी नहीं है। देखिए, आर्टिकल्स, आर्टिकल A, An और दा। आर्टिकल A, An और दा होते हैं, ठीक है। ये टू टाइप्स के होते हैं, मींस आर्टिकल को दो पार्ट में डिवाइड किया गया है। First one is definite article, second one is indefinite article. तो डेफिनिट आर्टिकल होता है दा और इनडेफिनिट आर्टिकल होता है ए और एन। तो आइए अब हम डेफिनिट आर्टिकल्स की डेफिनेशन देखते हैं। डेफिनिट आर्टिकल क्या होता है? डेफिनिट आर्टिकल मैंने पहले ही आपको बताया है, डेफिनिट आर्टिकल दा होता है। Okay, it generally point out a particular person और थिंग। ये किस चीज़ को पॉइंट आउट करता है? पर्टिकुलर पर्सन मतलब कि विशेष इंसान और थिंग्स या विशेष चीज़, ठीक है। तो इसको हम डेफिनिट आर्टिकल कहते हैं। आइए अब हम इनडेफिनिट आर्टिकल्स के बारे में बात करते हैं। इनडेफिनिट आर्टिकल्स कौन-कौन से होते हैं? इनडेफिनिट आर्टिकल्स ए और एन होता है। इसकी डेफिनेशन की बात करें तो देखिए definition, it generally doesn't point out a particular person और थिंग। हमने, अ, डेफिनेट में क्या बात किया था कि ये पर्टिकुलर पर्सन और थिंग को इंडिकेट करता है, मीन्स पॉइंट आउट करता है, और इनडेफिनिट आर्टिकल्स में ये पॉइंट आउट नहीं करता है। Okay, you know, uh, that English alphabet consists of 26 letter in all the all these vowels are A, E, I, O, U. The rest of them all known as a consonant. आप स्क्रीन पे देख रहे हैं कि 26 जो है लेटर लिखे हुए हैं ए टू जेड और 5 पे सर्कल बना हुआ है ए, ई, आई और यू। तो these are vowels and rest of all जो बच रहे हैं वो क्या है आपके कंसोनेंट है।
वॉवेल्स, वॉवेल हमारे होते हैं five, A E I O U, these are five vowels. Then consonant B C D F G H J K L M N P Q R S T V W X Y Z. Twenty one consonant means twenty six letter हमारे होते हैं, जिनमें से फाइव हमारे वोवेल निकल जाते हैं और ट्वेंटी वन हमारे कंसोनेंट होते हैं। ठीक है, वोवेल से पहले हम A N N लगाते हैं और कंसोनेंट से पहले हम ए लगाते हैं। It means A is used before word that begin with consonant. Example a parrot, a cow. Means A का यूज़ हम तब करते हैं जब हमारी कोई भी स्पेलिंग का फर्स्ट लेटर कंसोनेंट है। जैसे देखिए पैरोट, पी, पी क्या है? पी हमारा कंसोनेंट है, तो इससे पहले हमने ए का यूज़ किया है। A cow, cow C O W, C क्या है? सी हमारा कंसोनेंट है, इसलिए हमने उससे पहले ए लगाया है। An is used before a word that begins with vowel. Example में देखते हैं, एन एप्पल, एन एलिफेंट। हम एन का यूज़ कब करते हैं? जब हमारा कोई भी वर्ड वोवेल से स्टार्ट हो। देखिए a apple, A double P L E apple, A क्या है? ए हमारा वोवेल है, तो वोवेल से पहले मैंने एन लगाया हुआ है। उसके बाद देखिए elephant, an elephant, E L E P H A N T, elephant. तो जो ई लेटर है वो है हमारा वोवेल, तो इससे पहले भी हमने एन लगाया हुआ है। तो that is clear. ए कहाँ पे लगाते हैं और एन कहाँ पे लगाते हैं? ए हम तब लगाते हैं जब हमारी मीनिंग का फर्स्ट लेटर कंसोनेंट हो, और वोवेल कब लगाते हैं? जब हमारी मीनिंग का फर्स्ट लेटर वोवेल हो। It means vowel से पहले A N और कंसोनेंट से पहले ए लगाते हैं। ओके, I think ये कॉन्सेप्ट आपको क्लियर हो चुका होगा। तो अब हम बात करेंगे दा के यूज़ का। Useofthe with unique people object, the sun, the moon. देखिए दा का यूज़ हम तब करते हैं जब किसी यूनिक पर्सन के बारे में बात कर रहे हो। ठीक है, जैसे the moon, moon एक ही है, द सन, सन भी एक ही है, the president, the prime minister, है ना। तो इन सब चीज़ों के लिए हम आगे दा का यूज़ करते हैं क्योंकि they are special person.
हम द का यूज़ फेमस बिल्डिंग के लिए करते हैं, जैसे Taj Mahal, the Taj Mahal, the Qutub Minar, the Eiffel Tower, है ना। इस तरीके से हम द का यूज़ करते हैं। सुपरलेटिव एडजेक्टिव के साथ भी हम द का यूज़ करते हैं। द हाईएस्ट, है ना, द स्मॉलेस्ट, द यंगेस्ट। ऐसे हम कुछ रिवर, कुछ क्या हम रिवर के साथ भी यूज़ करते हैं, the Ganga, the Yamuna, the Himalaya, ये माउंटेन हो गया। तो इन सब चीज़ों के साथ में हम द का यूज़ करते हैं। इट मीन्स द का यूज़ हम तब करते हैं जब हम किसी स्पेशल या यूनिक चीज़ के बारे में बात कर रहे हों। सो फ्रेंड्स, अब हम बात करेंगे कि द का यूज़ हम कहाँ पर नहीं करते हैं। तो, अ, द का यूज़ हम डिजीज़ से पहले, लैंग्वेज से पहले, प्रॉपर नाउन के पहले, ब्रेकफास्ट से पहले, लंच के पहले, डिनर के पहले, स्कूल से पहले, हॉस्पिटल से पहले, गॉड से पहले। मीन्स अगर हम किसी से बीमारी के बारे में बात कर रहे हैं तो द नहीं लगाएंगे। मतलब डिजीजेस जैसे पीलिया की बात कर रहे हैं तो हम द पीलिया कभी नहीं बोलते हैं, ठीक है। Language Hindi, English, the English, the Hindi कभी नहीं बोलेंगे। Okay, proper the breakfast, the, uh, dinner, ये सब हम कभी नहीं बोलेंगे। ओके, अब हम ये जानेंगे कि द को दी कब बोलते हैं। इसमें भी सेम कॉन्सेप्ट वोवेल और कंसोनेंट वाला होता है, ठीक है। देखिए, if the next word starts with a vowel sound तो हम उसको दी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? दी। जैसे अगर ईयर लिखा हुआ है, ठीक है, ईयर, ई ए आर, तो हम उसको बोलेंगे दी ईयर, ठीक है। ऑनेस्ट, ऑनेस्ट में वैसे तो एच जो है वो साइलेंस होता है और वोवेल, अ, साउंड उसका ओ निकल रहा है, तो हम बोलेंगे the honest. Okay, the ant, the elephant. Okay, so I think आपको ए का यूज़ कहाँ पे होता है, एन का यूज़ कहाँ पे होता है, द का यूज़ कहाँ पे होता है और दी का यूज़ कहाँ पे होता है, ये कॉन्सेप्ट क्लियर हो चुका होगा। तो गाइस, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। तो मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।